पीली और काली हल्दी के बारे में ही सुना होगा लेकिन क्या आपने कभी सफेध permtilky descent के बारे में सुना है और अगर नहीं सुना है तो मसालों के बारे में आपका ज्यान बढ़ाने के लिए आज हम बात करेंगे सफेद Allty के बारे में सफेध हल्दी जिसे जिर्डोरी भी कहा जाता है जो एक पारंप्रिक मसाला है और ये करकुमा जिर्डोरिया पौधे की जड़ से प्राप्थ होता है सफेध हल्दी का इस्तमाल अक्सर एशियाईयो खानों में किया जाता है इसको खाने पर इसका जाय का कड़वा और गूदेदार होता है जो स्वात के साथ देखने में भी अद्रक जैसा ही होता है या वसंद और शरक रितु के दौरान उपलब्ध होती है हिंदी में सफेध हल्दी को अंबा हल्दी कहा जाता है जिसका आर्थ है आम हल्दी क्योंकि इसकी विशिस्ट सुगंध कपूर और हरे आप की याद दिलाती है अब बात करते हैं सफेध हल्दी के फायदों के बारे में सफेध हल्दी में करक्यूमिन के तत्वों पाय जाते हैं जो कैंसर को शिकाओं को बढ़ने से रोक सकते हैं ये दो तरह के कैंसर को रोकने की छमता रखती है इसलिए इसको अपने डाइट में शामिल करने से पुरुशों में होने वाले प्रोस्टेट कैंसर और महिलाओं में होने वाले ब्रेस्ट कैंसर के जोखिम को कब करने में कारगर होती है सफेध हल्दी यानि अंबा हल्दी में कई तरह के पोशक तत्वों पाय जाते हैं इसके इस्तमाल से आप सूजन, घाओ या फिर तवचा से जुड़ी दिक्कतों से छुटकारा पा सकते हैं। और साथी आध से जुड़ी दिक्कते, फेफडों से जुड़ी दिक्कते और जोडों के दर्द से राहत मिलती है। सफेध हल्दी का अर्ख पीने से लीवर से जुड़ी दिक्कतों से भी छुटकारा मिलती है। पेट से जुड़ी कई तरह के दिक्कतों से छुटकारा पाने के लिए सफेध हल्दी का प्रियोग किया जाता है। सफेध हल्दी का उपयोग साथ सजोडी दिक्कतों में भी किया जाता है। अर्वेद की मताबिक सर्दी, खासी और दमा जैसे समस्याओं में भी सफेध हल्दी का इस्तमाल बेहत लापकारी होता है। इसके अलावा इस हल्दी के तेल में एंटी अलर्जिक गुड़ पाए जाते हैं जो अलर्जी से जोड़ी समस्याओं में बेहत उपयोगी माना जाता है। अर्वेद की माने तो सफेध हल्दी का सेवन अगर दूद के साथ ही किया जाए तो सेहत को जल्दी आराम मिलता है। इसके अलावा चोट या मोच में सफेध हल्दी की मालिश करने से दर्द में आराम मिलती है। राहत सेवा संस्थान सर्व मानव अधिकार मानवता के लिए पढ़ते कदम में आप भी अपना सेयोग करें। सब्सक्राइब करें आपका अपना चैनल निउस टाइम नीशन और हर खबर सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकॉन जरूर दबाएं। और हाँ खबरे पसंद आजाएं तो लाइक और शेयर करना ना भूलें।